What is up guys, welcome to the channel. मेरा नाम है शिवम और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अभी जिस तरह का मार्केट फेज चल रहा है, जो बेयरिश फेज होता है मार्केट का, उसमें सही तरीका कौन सा होता है इन्वेस्ट करने का जो हमें लॉन्ग टर्म में बेस्ट प्रॉफिट्स यहाँ पर दे सकता है। देखो, बेयर मार्केट और बेरिश फेज ऐसे बहुत सारे आते हैं जहाँ पे कंसोलिडेट करती है मार्केट, मतलब एक ही प्राइस रेंज के अंदर इन आउट इन आउट वही चलती है। तो पहली बात तो होती है ऑफकोर्स कि आप वो प्राइस रेंज समझ लो और उस प्राइस रेंज में ही यहाँ पे अपना ट्रेड आप लगाना स्टार्ट करो। But that is well and good, वो एक एक्टिव प्रैक्टिस है और वो बहुत सारे लोग नहीं कर सकते क्योंकि उनके पास जॉब है और काम है और बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ऐसे केस में एक वो अप्रोच काम आती है जो मैंने कुछ दिन पहले मेरे फ्री मॉर्निंग वाले ईमेल में भी बात की थी। वो अप्रोच की बात है S I P. S I P की बात कर रहे हैं अपन, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान की। एंड क्रिप्टो में तो स्पेशली बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो सकता है ये अगर इसको बेयर मार्केट में यूज़ किया जाए, बेरिश फेज़ में यूज़ किया जाए। क्योंकि जब हम एस आई पी को बेरिश फेज़ में लगाते हैं गाइस, तो जैसे ये बिटकॉइन की अगर अपन बात करें तो हम यहाँ पे एक बिटकॉइन खरीदते जा रहे, खरीदते जा रहे, खरीदते जा रहे, खरीदते जा रहे। फिर जब बुल मार्केट आएगा और ये बिटकॉइन यहाँ पे अपना ऑल टाइम हाई क्रॉस करेगा, तब हमारा ये सारा थोड़ा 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 का जो बाइंग है वो यहाँ पे बहुत ही अच्छा एक फ्रूट लेकर आता है। पर इसमें एक चीज़ आपने रियलाइज़ की होगी कि एस आई पी अगर मैंने शॉर्ट टर्म की हो, मतलब मैंने यहाँ पे बाइंग की हो थर्टी एट थाउजेंड की रेंज में, फिर नीचे चला गया, फिर नीचे चला गया, फिर ऊपर आ गया, फिर नीचे चला गया, शॉर्ट टर्म में थोड़ा सा वॉलेटाइल ये रहता है। पर S I P approach long term में ज़्यादा कॉइन अक्यूमुलेट करने के लिए बहुत अच्छा है। तो एज एन एग्जाम्पल मान लो आप एक बिटकॉइन खरीद रहे हो, एक बिटकॉइन, एक बिटकॉइन, एक बिटकॉइन, एक बिटकॉइन, एक बिटकॉइन, आपने ये फेज में जो है मान लो पंद्रह बिटकॉइन खरीद लिए। अब जब bitcoin all time high cross करेगा तो यहाँ पे आपका प्राइस क्या है will not matter much, क्योंकि वो एवरेज हो गया होगा। इस स्ट्रैटेजी को हम डीसीए या डॉलर कॉस्ट एवरेज या रूपी कॉस्ट एवरेज भी कह देते हैं। 99.9% जनता के लिए ये बेस्ट तरीका होता है इन्वेस्ट करने का। एंड सेफेस्ट आपको पता ही है कंपैरेटिवली बिटकॉइन इथीरियम जो है, जिसमें बिटकॉइन सेफेस्ट यहाँ रहता है। एंड सेफेस्ट से मेरा मतलब है सबसे कम वॉलेटाइल, ठीक है। तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान देनी है। Plus S I P given whatever the tax is going to be, S I P का फ़ायदा ये है कि वहाँ पे आप बेच नहीं रहे हो तो आप सिर्फ खरीद रहे हो, तो अभी टैक्सेशन वाला भी आपको बेचने के टाइम पे आएगा। दूसरी बात, एस I P का फ़ायदा ये है कि आपको एकदम से बहुत सारा खरीदने की ज़रूरत नहीं है। व्हाट that means is, अगर आप नॉर्मल जनता में आते हो, जो 99% जनता होती है हम जैसी, कि जो जॉब करते हैं एंड जॉब से सैलरी आता है एंड थोड़ा बहुत जो सेविंग होता है उसमें से इन्वेस्ट करना होता है, हम जैसों के लिए ये बेटर होता है एस I P, क्योंकि यहाँ पे हम लोग रेगुलरली इन्वेस्ट कर सकते हैं, पैसा थोड़ा थोड़ा ही सही। ऐसा तो है नहीं कि एक लाख रुपया डाल दिया, फिर एक लाख डाल दिया, फिर एक लाख डाल दिया, इतना तो किसी के पास पैसा बहुत कम लोगों के पास जो है होता है।
तो हम लोगों के लिए ये बेस्ट होता है कि दो तीन हज़ार का ख़रीद लिया, एक हज़ार का ख़रीद लिया, पाँच हज़ार का ख़रीद लिया, छोड़ो बहुत ज़्यादा पैसे आ गए तो दस हज़ार का ख़रीद लिया, राइट। थोड़ा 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 करके जो है ऐड करते रहे और एवरेज करते रहे। अब ये एवरेज करने के तरीके बहुत हैं, अलग अलग प्लेटफॉर्म्स हैं, आप चाहे कोई भी यूज़ कर सकते हो, आप चाहे मैनुअली कर सकते हो, बट बट मैं जो प्लेटफॉर्म यूज़ करता हूँ वो है वॉल्ड। उसको लेके आप में से काफ़ी सारे लोगों के क्वेश्चन थे, तो वो भी मैं यहाँ पे एड्रेस कर देता हूँ। तो वॉल्ड बाय द वे अगर आप साइन अप करना चाहते हो, मेरा रेफरल लिंक जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट मिल जाएगा। वॉल्ड हमारा चैनल पार्टनर भी है as a disclaimer, but also मैं मेरे खुद के पैसे के साथ वॉल्ड यूज़ करता हूँ यहाँ पे। तो वॉल्ड में ऐसा है, आप साइन अप कर लोगे तो वॉल्ड में यहाँ इंस्टेंट स्वैप में मैं अभी जा रहा हूँ। इंस्टेंट स्वैप का ऑप्शन है, मैं आपको ए आई पी चला के दिखाऊंगा, जिसको ये बोलते हैं ऑटोमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान ए आई पी। तो ए आई पी का क्या है, उसमें दो चीज़ें ये लोग देते हैं, ना ही सिर्फ एस I P देते हैं बट ये लोग बाय द डिप का भी ऑप्शन देते हैं। तो मैंने 170 समथिंग मेरे पास यू एस डी सी को यू एस डी टी में कन्वर्ट कर लिया है। अब मैं जाऊंगा यहाँ इन्वेस्ट वाले ऑप्शन में, मेरे पास फिक्स डिपॉजिट का भी ऑप्शन है जहाँ पे मुझे बहुत ही अच्छा इंटरेस्ट रेट मिलता है, तो मैंने कुछ यू एस डी सी यहाँ पे करके रखे हैं सेविंग्स के लिए। बट देन मैं ए आई पी में जाता हूँ, तो ए आई पी में इसका यहाँ पे इसको रिफ्रेश कर देते हैं एक सेकेंड। तो ए आई पी में आप फ़ोन यूज़ कर रहे हो तो भी जा सकते हो, आप अगर पीसी यूज़ कर रहे हो मेरी तरह तो भी आप ए आई पी में जाओगे तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शंस आ जाएंगे अलग-अलग। और यहाँ पे आप देख सकते हो राइट साइड पे जो है क्रिएट अ न्यू बास्केट का ऑप्शन आ रहा है। थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूँ मैं इसको। तो यहाँ क्रिएट अ न्यू बास्केट के ऑप्शन में अपन बहुत सिंपल सा काम करेंगे। देखो दो चीज़ें कर सकते हैं यहाँ पे। बाय द डिप आप देखो यहाँ पे लगा हुआ है, तो दिन में एक बार जब पाँच परसेंट का डिप आएगा थर्टी यू एस डी टी वो अपने आप उसमें डाल देगा। पचास परसेंट बिटकॉइन, पचास परसेंट इथीरियम पे लगा हुआ है, तीन सौ तीस यू एस डी टी इसमें इन्वेस्टेड है। इसको मैं रिज्यूम कर देता हूँ, तो ये अब ऑनगोइंग में आ गया। अब दूसरा क्रिएट अ न्यू बास्केट में जाना है आपको एस I P लगाने के लिए। बिटकॉइन में क्लिक किया, इथीरियम में क्लिक किया, कितना percentage, I think sixty percent bitcoin, sixty percent bitcoin, forty percent Ethereum कर लेते हैं। अब मैं चूज़ कर सकता हूँ बाय द डिप करना है या डेली करना है, वीकली करना है, मंथली करना है। तो मैं चाहता हूँ कि मैं यहाँ पे, आप चूज़ कर सकते हो अगर आप मंथली सैलरी के हिसाब से करना चाहते हो, पर मैंने ऑलरेडी इसमें 170 वो डाल दिए हैं डॉलर्स, तो यहाँ पे डेली में मैं आ गया हूँ। इसको छः महीने की ड्यूरेशन कर लेते हैं अभी के लिए। यूएसडीटी दिन का अगर मैं यहाँ पे थ्री हंड्रेड रुपीज़ करना चाहूँ तो मुझे एक महीने का ऑलमोस्ट वन हंड्रेड and fifty dollars वो बनता है। तो अप्रॉक्सीमेटली मैं फाइव यूएसडीटी डेली करता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे तीन यूएसडीटी जो है इसके पास आ जाएगा और टू यूएसडीटी जो है इथीरियम में चला जाएगा डेली।
इसकी ए I P create हो गई। अब ये मेरी एस I P यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। रोज़ दोपहर को ये एस I P अपने आप एग्जीक्यूट हो जाएगी। मुझे ज़्यादा कोई टंटा करने की कोशिश नहीं करनी है, मार्केट को टाइम करने की कोशिश नहीं करनी है। मैं धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा इथीरियम, थोड़ा थोड़ा बिटकॉइन खरीदता रहूँगा, खरीदता रहूँगा, खरीदता रहूँगा। जब बुल मार्केट आएगा तब अपन भंगड़ा डालेंगे, ठीक है। अब फ़ायदा इसमें आप ऑल्ट कॉइन्स वगैरह में भी एस I P लगा सकते हो। मैंने वो सब अभी के लिए पॉज किया हुआ है गिवन द मार्केट का सिचुएशन, सिर्फ बिटकॉइन इथीरियम में घुस रहा हूँ। ऑल्ट कॉइन्स में भी मैं एंट्री ले रहा हूँ, पर बहुत बड़े बड़े डंप्स जो आ रहे हैं उसमें मैनुअल एंट्री ले रहा हूँ, एस I P या बाय द डिप में नहीं ले रहा हूँ। तो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑल्ट कॉइन्स आए। From what I know the latest figure is 250 coins available है ओवरऑल, uh, जिसमें आप वर्ल्ड के थ्रू इन्वेस्ट कर सकते हो। एंड काफ़ी सारे जो हैं अवेलेबल है जिनमें आप एस I P भी यहाँ पे लगा सकते हो, प्लस आपको इंटरेस्ट मिलेगा। तो डब्ल्यू आर एक्स वाले लोग, शिबा वगैरह वगैरह जो भी आप लोग चाहते हो, बट थोड़ा सा मार्केट के हिसाब से देख के अंधाधुंध ऑल्ट कॉइन्स में पैसा मत लगाओ। बट पॉइंट इज़ कि यार ऐसा जो मार्केट फेज है, जो ठंडा फेज है, जो गिरा हुआ फेज है, जहाँ मार्केट गिरते जा रही है, गिरते जा रही है और स्लो चल रही है, नहीं तो वहाँ पे ये S I P approach best होता है, क्योंकि यहाँ पे हमें कुछ टाइमिंग करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ तुक्के लगाने की ज़रूरत नहीं है, कब कितना जाएगा, दो मई को कितना होगा, एक अप्रैल को कितना होगा मार्केट, कुछ पता करने की ज़रूरत नहीं है। चुपचाप अपना एस I P on करने का और सो जाने का, एकदम चुपचाप, राइट। ये जो लास्ट वाला था ना, चुपचाप वाला, किस मूवी का डायलॉग है नीचे आप कमेंट में ज़रूर बताएं मुझे। जैसा कि मैंने बताया एस I P के बारे में बाय द वे आप क्या सोचते हैं वो भी मुझे नीचे बताएं। वर्ल्ड का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट मिल जाएगा, तो ज़रूर चेकआउट करें। अगर आप ऑलरेडी एस I P में नहीं है, स्पेशली वर्ल्ड नहीं यूज़ कर रहे हैं, तो ज़रूर चेकआउट करें। काफ़ी अच्छा ऑटोमेशन जो है वर्ल्ड के थ्रू मिला है। Plus last thing that I like to mention, अगर आपको वर्ल्ड में कुछ इशू आ रहा है, do not do not shy away from tweet में आप ट्वीट करो, मेरे को टैग करो, आ, मैं ट्राई करूँगा कि मैं उनकी टीम तक आपका जो भी रिक्वेस्ट है या क्वेरी है वो पहुँचा सकूँ यहाँ पे। This is Shivam guys, मैं आप लोगों को मिलता हूँ अगले वीडियो में। होप ये वीडियो में आपको कुछ प्रोत्साहन मिला होगा एक सिस्टमेटिक तरीके में इन्वेस्ट करने के बारे में। मैं आप लोगों को मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए गाइस चाओ।